हरे कृष्णा। तो आज का टॉपिक जो मैं ले रही हूँ वो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है कि अगर आप kleem mantra की जाप को कर रहे हैं या फिर Lawofattraction की किसी भी टेक्निक को यूज़ कर रहे हैं, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में कि ये क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है कि नेगेटिव थॉट्स को किस तरीके से हम रोक सकते practical life में। तो अब practical life में सबसे पहले रोकने के लिए हमें करना क्या है, मैं भी कहती हूँ आपको, या फिर आपने बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखी होंगी जिसमें लोगों ने आपको बताया होगा कि स्टे पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, आपको पॉजिटिव रहना है। बट पॉजिटिव रहा किस तरीके से जाए? अगर हम इंसान हैं और नॉर्मल ज़िंदगी बिता रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है नेगेटिव थॉट्स दिमाग में आएंगी। तो अब हमें इससे बचना कैसे? तो बचना आपको कुछ इस तरीके से है आपको कि जब ये नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं उस समय आप एक काम कर सकते हैं कि आप प्रभु का नाम लें, ठीक है। जैसे ही आपके दिमाग में कुछ गलत ख्याल आते हैं, गलत ख्याल किस तरीके से होते हैं, जैसे अगर आपके और आपके हस्बैंड के बीच में लड़ाई हुई, ठीक है, मैं एक सिचुएशन ले रही हूँ, तो आपके और आपके हस्बैंड के बीच में कुछ बहस हो रही है, कुछ लड़ाइयाँ चल रही हैं। अब उस चीज़ में लेकर के आपने काफ़ी कुछ बोल दिया और उन्होंने भी आपको काफ़ी कुछ, फिर बीच में क्या हुआ, आपकी बात बंद हो गई। बात बंद होने का मेन कारण क्या होता है? बात बंद होने का मेन कारण ही होता है जिसको आजकल हम कहते हैं कुछ ईगो प्रॉब्लम भी होनी शुरू हो जाती है। ईगो प्रॉब्लम किस तरीके से होती है? ईगो प्रॉब्लम इस तरीके से होती है कि मैं क्यों जाऊं बात करने, मैं किस लिए आगे बढ़ूं, उसकी भी तो गलती है, मैं क्यों बात करने जाऊं। तो सबसे पहले हमें इन सारी चीजों को, जो चीज जो बीत गई, मतलब अगर आपकी फाइट हो गई, वो चीज वो समय बीत गया, तो आपको करना क्या है, उस समय के बीतते ही आपको अपने आप को शांत करने के लिए, आम जिंदगी में मैं कहती हूँ बहुत ही मुश्किल हो जाता है अपने गुस्से पे कंट्रोल रखना। आज के टाइम में मतलब इतनी फास्ट लाइफ हो गई है, लोगों के अंदर पेशेंस ही नहीं है। मैं ये कहती हूँ कि घर के बाहर भी पेशेंस नहीं है एंड घर के अंदर भी लोगों के अंदर पेशेंस ही नहीं है। तो सबसे पहली चीज़, आप अपने आप को शांत करो, और शांत करने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप प्रभु का नाम ले सकते हो। जैसे ही आप प्रभु का नाम लेना शुरू करोगे ना, वैसे ही आप नोटिस करोगे कि दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पाँच मिनट में आपका गुस्सा ठंडा होना शुरू हो गया है। कोई ज़रूरी नहीं है आप ओम kleem कृष्णाय नमः का ही जाप करो, आपकी मर्जी अगर उस समय नहीं हो रही है कि आप ओम kleem कृष्णाय नमः का जाप करो, क्योंकि नेगेटिविटी बहुत आपके दिमाग में बैठ रही जा रही है, आप उस समय श्री कृष्ण का जाप करो, श्री हरि का जाप करो, हे राम का जाप करो, राम नाम का जाप करो, जो भी, जो भी आपकी मर्जी हो। ये सारी बातें सुनी होगी कि कलयुग में प्रभु का नाम आधार। इसका क्या मतलब होता है कि कलयुग के समय में अगर हम प्रभु का नाम ही ले लेते हैं, वही हमारे लिए बहुत सारे काम कर जाते हैं, बहुत सारे काम कर जाते हैं। It means कि जिस तरीके से पहले के टाइम में योगीज जो होते थे वो जप करते थे, तप करते थे। फिर समय आया जिस समय लोग हवन करते थे, यज्ञ करते। Then third समय आया जिस समय लोग बहुत बड़ी बड़ी पूजाएं रखवाते थे, है ना। बट अब कलयुग का समय है जिसमें कहते हैं प्रभु का नाम आधार। अगर आप प्रभु का नाम भी ले रहे हो कलयुग में, अगर आप बिना मन के भी, मतलब बिना मन के कहने का मतलब कि आपकी सोच नहीं है, आपके मन में प्यार नहीं आ रहा उस समय प्रभु के लिए, मगर फिर भी आपने गलती से भी श्री कृष्ण ले लिया, हरे कृष्ण ले लिया, हे राम ले लिया, तो ये सारी चीजें आपके लिए बिल्कुल वैसा ही काम करेगी जैसे कि सतयुग के समय पे यज्ञ, जप, तप करते समय योगियों को मिलता था। कलयुग के समय में नाम नामी दोनों में कोई अंतर नहीं। अब आप पूछेंगे नाम और नामी में अंतर नहीं है, इसका क्या मतलब? नाम और नामी में अंतर नहीं है, इसका मतलब ही होता ये है कि आप प्रभु का नाम भी अगर लोगे तो प्रभु की जो कृपा आपको प्रभु को याद करने में होती है, वो सारी कृपा आपको सिर्फ नाम लेने से ही मिल जाएगी। इसको हम एक एग्जाम्पल किस तरीके से हम समझ सकते हैं, राम योग से मैं एक एग्जाम्पल लेती हूँ किस तरीके से नाम और नामी में भेद नहीं है, मैं वो आपको समझाती हूँ। शूर्पणखा जो थी वो प्रभु के नाम के पीछे नहीं थी, उन्होंने कभी प्रभु का नाम नहीं लिया, वो जबरदस्ती वो श्री राम को पाना चाहती थी, उनके नाम के आश्रित नहीं थी, वो उनके नाम की ओर खिंची नहीं चली जा रही थी, वो नामी के आधारित हो रही कि वो नामी मुझे चाहिए, वो प्रभु है तो वो प्रभु मुझे चाहिए, ठीक है। तो उन्हें इसका रिजल्ट क्या मिला, उनके नाक और कान कट गए।
और नाम पे आश्रित कौन था उसमें?
सबरी माता। सबरी माता ने क्या किया, अपनी पूरी जिंदगी उन्होंने श्री राम के नाम को जप, उस इंतजार में जपा कि किस तरीके से प्रभु श्री राम कब मेरे द्वार आएंगे। जब आप राम नाम का आधार लेते हो तो प्रभु खुद चल के आते हैं आपके पास। यही एग्जाम्पल उस समय प्रभु श्री राम ने दिया कि जब सबरी माता ने श्री राम नाम का जाप किया, श्री राम नाम को याद किया, पूरी जिंदगी अपनी श्री राम नाम पे दिया, तो प्रभु को खुद चल के उनके द्वार आना पड़ा, उनकी उसी छोटी कुटिया में। सबरी माता नहीं गई उनके पास, श्री राम जी को खुद अपने भक्तों के पास चल के आना। बिल्कुल इसी तरीके से हमें कलयुग के समय में अब नाम को आधार बनाना चाहिए। आपने एक पतंग देखी है, जब वो उस खुले आसमान में उड़ रही होती है तो कितनी सुंदर लगती है, ऐसा लगता है कि वो बिल्कुल खुले आसमान में उसे जिधर मन कर रहा है वो उधर खुले मन से उड़ रही है। मगर जैसे जैसे आप उस पर ध्यान केंद्रित करेंगे आपको दिखता है कि वो पतंग कहीं ना कहीं किसी के हाथ में एक डोर है जिससे बंधी है और वो उसे नियंत्रित कर रहा है। तो ये भी एक एग्जाम्पल है कि पतंग क्या है, प्रभु है, श्री हरि, श्री राम, श्री नारायण, शिव है, माता रानी है। और वो डोर क्या है, हम जो उनका नाम ले रहे हैं, जो उनको याद कर रहे हैं, वो पतंग की तरह हमारे से उस डोर से बंधे, और जो उसे नियंत्रित कर रहा है वो कौन है? वो हम खुद, वो हमारा मन है। कि जब हम प्रभु का नाम लेते हैं, जब हम दिल से याद करते हैं या फिर जाने अनजाने में भी उनका नाम लेते, तो प्रभु अपने भक्तों के साथ उस डोर से, एक पतली से नाम के डोर से बंध जाते हैं और नाम पे आश्रित हो जाते हैं और नाम को ही आधार मान लेते हैं, तो प्रभु खुद ब खुद अपनी सारी कृपा आप पे बरसाना शुरू कर देते हैं। तो नेगेटिव थॉट्स से बचने का सबसे मेन जो आपका एग्जाम्पल है वो यही है कि अपने आप को, अपने प्रभु को याद करना शुरू करें। जब आप प्रभु को याद करेंगे आपका गुस्सा अपने आप शांत हो जाए। जो है जितना है हमें उतने में खुश रहना सीखना चाहिए। उसके लिए प्रभु को शुक्रिया कहना चाहिए। भले ही आपकी लाइफ में कितनी भी नेगेटिविटी हो, कितनी भी दुख हो, अगर आप प्रभु के नाम को आधार बना लोगे आपको दुखों का पता ही नहीं चलेगा। आप अपनी लाइफ में इतनी खुशी, इतनी आनंद फील करने लगेंगे कि आपको लगेगा कि खुशियां ही खुशियां हैं मेरे चारों तरफ, मेरे चारों दिशाओं में खुशियां हैं, मेरे हर तरफ से मेरी तरफ खुशियां बरस रही हैं, मुझे और किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं। लिटरली गाइस, मैं ये खुद के एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ, खुद की लाइफ में एक्सपेरिमेंट किया हुआ है। आपको भी ये सारी खुशियाँ इसी तरीके से मिले जिस तरीके से प्रभु मेरे ऊपर सारी खुशियाँ बरसा रहे हैं। मैं चाहती हूँ यूट्यूब के माध्यम से जितने लोग भी मुझे सुन रहे हैं उन सबके पास मैं प्रभु का नाम कुछ इस तरीके से बसा दूं कि उनके ऊपर भी वैसी ही कृपा बरसे जिस तरीके से प्रभु की कृपा मेरे ऊपर बरस रही। तो आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ कि जिस पॉइंट को मैं क्लियर करना चाहती थी वो पॉइंट आपके साथ बिल्कुल क्लियर हुई है। अगर आपको लगता है कि कोई पॉइंट इसमें छूट गया है, प्लीज़ मुझे इसके बारे में भी बताएं ताकि मैं उसके बारे में आपको जल्द से जल्द एक न्यू वीडियो के साथ आपको आंसर दे सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. Hari बोल।